नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. क्या मुख्यमंत्री nitish kumar की रणनीति काम आ गई? क्या nitish kumar ने जो 2024 लोकसभा चुनाव के लिए रणनीति सेट की थी, वो रणनीति अब काम हो करती हुई नजर आ रही है? ये सवाल हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि तीसरे चरण के मतदान के जो रिजल्ट सामने आए हैं उससे ये साफ-साफ दिखता हुआ नजर आ रहा है। nitish kumar लगातार bihar के अलग-अलग जगहों पर जा रहे हैं, जनसभाएं कर रहे हैं, लोगों के बीच अपनी बातों को रख रहे हैं। ऐसे में बीते दिन यानी कल तीसरे चरण का मतदान जो है वो पूरा कर लिया गया। तीसरे चरण के मतदान की प्रक्रिया जो है वो कल संपन्न हो गई। दूसरी बार बैठक ली तो तीसरे चरण में प्रथम चरण से शाम 6 बजे तक 11% यानी कि 60% वोटिंग हुई है। 2024 के तीसरे चरण में bihar की 5 संसदीय सीटों पर मतदान हुआ। सुपौल, मधेपुरा, खगड़िया, अररिया और झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र के लिए मैदान में उतरे तमाम प्रत्याशियों के लिए मतदान का फैसला मतपेटी में बंद हो चुका है। तीसरे चरण में bihar में शाम 6 बजे तक 60% वोटिंग हुई है। सबसे ज्यादा मतदान अगर हुआ है तो वो अररिया में, जहां बासठ दशमलव एक जीरो प्रतिशत हुआ है। दूसरे नंबर पे सुपौल रहा, जहां 62% वोट डाले गए हैं। मधेपुरा इकसठ प्रतिशत, अंठावन प्रतिशत और सबसे कम झंझारपुर लोकसभा में हुई है। यहां शाम 6 बजे तक पचपन दशमलव पांच जीरो प्रतिशत जो है वो वोट पड़े हैं। bihar में दूसरे चरण में 5 सीटों पर 49% मतदान किए गए थे। मुख्य निर्वाचन अधिकारी के अनुसार किशनगंज लोकसभा क्षेत्र में शाम 6 बजे के बाद कुल 64%, कटिहार लोकसभा में 64%, पूर्णिया लोकसभा में 49 और भागलपुर लोकसभा में 91% और बांका में 94% जो है वो मतदान हुए थे। पहले चरण की चुल-, तुलना में लगभग 10% से अधिक जो है वो मतदान हुए हैं। पहले चरण में bihar में सैंतालीस दशमलव सात चार प्रतिशत मतदान हुए थे। फर्स्ट फेज में bihar की 4 सीटों पर मतदान हुए थे, जिसमें सैंतालीस दशमलव सात चार प्रतिशत जो है वो वोटिंग हुआ था। औरंगाबाद की बात करें तो औरंगाबाद में 91%, गया में 49, जमुई में 47 और नवादा में 43% जो है वो वोटिंग हुई थी। प्रथम चरण में कम वोटिंग से nda के रणनीतिकार परेशान भी हो गए थे। तब भाजपा ने बूथ लेवल मीटिंग की थी। nitish kumar ने खुद लोकसभा चुनाव अभियान समिति की बैठक ली थी। इस बैठक में nitish kumar ने प्रखंड और पंचायत स्तर पर कमेटी से समन्वय बैठ-, बैठक करवा के निर्देश दिया था। nitish kumar ने कमेटी के सदस्यों को घर-घर जाने के लिए कहा था और घर-घर अभियान चलाने को कहा था कि लोगों से अपील करें कि ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो बूथ पर आएं और वोट दें।
दरअसल आपको बता दें, पहले चरण में bihar में जिस प्रतिशत के अगर नजर से देखा जाए, परसेंटेज की नजर से देखा जाए तो voting बेहद ही कम हुई थी और ये चिंताजनक था। bihar राज्य के लिए भी चिंताजनक था और खास करके राजनीतिक पार्टियों के लिए भी चिंताजनक था। लेकिन दूसरे चरण में ये परसेंटेज जो है वो ज्यादा दिखे और तीसरे चरण में और भी ज्यादा दिखे। मामला अब कुछ भी हो, एक तरफ जहां बताया जा रहा है कि मौसम के बदलने के कारण जो लोग हैं वो वोट दे रहे हैं, या फिर शायद चुनाव प्रचार और प्रसार की वजह से भी लोग जागरूक हो रहे हैं और लोग चाह रहे हैं कि वो जिन्हें चाहते हैं, जिन्हें जिताना चाहते हैं, उन्हें भारी मतों से जिताएं, इसीलिए शायद लोग निकल भी रहे हैं। और अब देखना होगा चौथे, पांचवें, छठे और सातवें चरण में जिन जिन जगहों पर voting होने वाली है वहां पे परसेंटेज कितनी रहने वाली है। और अभी जो bihar में थर्ड चरण की voting, voting परसेंटेज है वो और भी आने वाले चरणों में कितनी बढ़ती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।